तो कहें रीसेली हुए डवीड़ी के अंदर कोवीड-19 के आउटब्रेक की वज़े से डेवन पेपर वीड़ी क्या खत्रे में और क्या डेवन पेपर वीड़ी कैंसल होने वाला है मैचेस में क्या कुछ चेंज होने वाला है इस टापिक पर इस वीड़े में हम गाइस बात करने वाले हैं तो वीड़े काफी इंटरस्टिंग होगी इसे लाज तक जरूर देखी तो गैस आप सब जानते कि रीसेनी कैसे सैथरोनिस कोवेड पॉजिटिव हो चुके हैं और इसके बाद डवीड़े ने प्रिकॉशन लेते हुए अपने काफी सुपस्टार्स को शो से हटा लिया लाइव इवेंट में भी हमें काफी सुपस्टार्स देखने को नहीं मिले और इसी का सराज आपको मंदेने ट्रॉपर भी देखने को मिला जहाँ पर हमें सैथरोन इस बैक की निज बिग गी ऐसे कुश सुपस्टार्स देखने को नहीं मिले और इस वज़े से डवी डवी के शोज भी एफेक्ट हो रहे है लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल है कि डवी डवी इन सुपस्टार्स को सेफ रख पाईगी और अगर यह सेव रहते हैं तो क्या डेवन पेपरूम में यह प्रफॉर्म कर पाएंगे तो गैस जो फिलाल अपडेट है उसके गॉर्डिंग अगर डवी डवी का शोग कल पर सुपता तो शायद डवी डवी को शोग कैंसल करना पड़ता है और मैच इसमें काफी चेंजिस होते लेकिन यहाँ पर शोग कुछ दिन बाद है और डवी डवी को असा लगता है तब तक सारा मामला कलियर हो जाएगा और इसी वज़े से अभी हमें देखने को मिल रहा है कि किसी भी मैच में कोई भी चेंज नहीं है स्पेशली डवी डवी चेंपिंशी मैच की बात करें क्यूंकि यहाँ पर हमें शोपर साथ और इस जोगी कोविट पॉजिट हैं वो भी देखने को नहीं मिले और दूसरी तरफ बीगी भी देखने को नहीं मिले तो उनका स्टेटस के अब वो तो अभी तक रिवील नहीं हुआ है लेकिन फिलार डवी डवी यही मान कर चल रही है कि आगे चलकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी वह अगर हम रोम अरेस की बात करें करें हैं कि रोम अरेस अपनी हल्थ बेकर काफी प्रीकोशन लेते हैं और डवी डवी ऑ इन्हें रिस्क में नहीं डालना चाहती है इसलिए डवी डवी ने प्रिकोशन लेते हुए उन्य लाइव इवेंट से हटा दिया है ताकि रोम अरेस को भी कोविड 99 नहीं हो जो फिलाल अपडेट्स है वो काफी positive है और यही माना जा रहा है कि अगर कोई बड़ी problem नहीं होती तो फिलाल के साब से तो day one pay-per-view होगा और matches में कोई भी changes नहीं होगे लेकिन गाइस अगर आगे चल कर situation बदलती है तो सकता है डवी डवी को मजबूरी में matches में changes करने पड़े लेकिन गाइस फिलाल के लिए यही अपडेट आगे day one pay-per-view में कोई भी खत्रा नहीं है लेकिन गाइस जैसे कोई और बड़ी अपडेट आगे तो मैं आपको चैनल पर inform कर दूँगा और गाइस बस आज की हमारी यह वीडियो यहीं तक थी अमीदा आपको वीडियो पसंद आई होगी तो गाइस इस वीडियो को लाइक के मेंने तो कहीं मैं जाना और साथ साथ आपको चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बैल आकन को आउन तक आपको मारे चैनल पर से डवी डवी से जुड़ी इंट्रेस्टिंग वीडियो जैकने को मिलती रहें तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो